नमस्कार, 36 गड़ एक्स्प्रस देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपकी साथ, तिशाब बिलिटन की शुरुआत करेंगे, खबरों के साथ बता दे, कॉंग्रेस के 36 गड़ प्रदेश प्रभारी सचन पालिट दो देवसी दोरे पर रहेंगे दोपहर दो बज़े रायपूर एरपोर्ट पहुंचने के बाद जाजगीर चांपा जिले के लिए रवाना होंगे इसी के साथ बताद जाजगीर चांपा में कारेकरताओं के साथ बाठक करेंगे आगामी लोग सबाचोनाफ को लेका रंडनीती बनाएंगे जाजगीर से बिलासपूर के लिए रवाना होंगे प्रदेश प्रभारी सचन पाइलेट बिलासपूर में ही रात्री विश्राम करेंगे यहाँ 22 मार्च को रायपूर के राजी भवन में बाठक लेंगे फिर शाम चार पजे दिल्ली के लिए रवाना हो जाएंगे आज 36 गड़ दोरा रहने वाला है आज 36 गड़ आएंगे दो दिवसिय दोरे पर 36 गड़ रहेंगे प्रदेश प्रभारी सचन पाइलेट यहाँ कारे करताओं से कॉंग्रेस नेताओं से मुलाकात करेंगे बैठकों का दौर लगातार जारी रहेगा और यह सभी बैठके प्रदेश प्रभारी सचन पालिट की नित्रित्वन होंगी पता देंगी लोकसभा चुनाव के मद्दे नजर बेहद महत्व पूर यह दोरा रहने वाला है तमाम तरीकी तयारिया इस दोरान की जाएंगी चुनावी तयारियों का जाइजा लेंगे प्रदेश प्रभारी कार्यकरता को रिचार्ज करते नजर आएंगे 34 कर पहुँचकर जाजगीर चांपा और बिलासपुर के दौरें पर रहेंगे प्रदेश प्रभारी सचन पालिट सबसे पहले जाजगीर चांपा पहुंचेंगे यहाँ पर कारेकरताओं से भेट मुलाकात करेंगे कारेकरताओं के साथ बाठक करेंगे लोगसबा चुनाव से पहले कारेकरताओं को रीचार्ज करते नज़र आएंगे सचन पालिट इसके बाद जाजगीर चांपा से बिलासपूर के लिए रवाना होंगे बिलासपूर में कॉंग्रिस नेताओं के साथ तमाम पतादीकारियों के साथ पाठक करेंगे और उचुनावी तैयारियों का जायजा लेते नज़र आएंगे एरपोर्ट से जाजगीर चांपा जिले के लिए रवाना होंगे जाजगीर चांपा में कारेकरताओं के साथ बाठक करेंगे यहां पर कारेकरता समेलन में शामिल होंगे आज दो पहर दो बजे राइपोर एरपोर्ट पहुंचेंगे प्रदिश प्रभारी सचिन पाइलेट राइपोर एरपोर्ट से जाजगीर चांपा के लिए रवाना होंगे जाजगीर चांपा पहुंचकर यहां पर कारेकरताओं को संबोधत करेंगे कारेकरताओं से बातचीत करेंगे अब इस खबर पर अधिक जानकारी साजा करने के लिए संबादाता हेमन्ट शर्मा मेरे साथ लाइव जूचुगे हैं हेमन्ट आज जो प्रदेश प्रभारी सचन पालेट आचार लगने के बाद प्रदेश में आने वाले हैं पहला दौरा आचार साइता के बाद क्या अपडेट अधिक दिसा काफी दिन बाद चतीजगर कॉंग्रस प्रभारी सचीन पैलेट का दौरा हो रहा है आज वो दो दिन के दौरे पर चतीजगर पहुचेंगे और तमाम बैठके अलग लग लग लोग सभा में जाकर वो लेने वाले हैं ज तरीके से ग्यारा लोग सभा सिटों में कॉंग्रेस का प्रदर्सन अच्छा रहे और इसी रणिती के ताहत कॉंग्रेस आगे बढ़ेगी उनके दौरे के बात की जाए तो दोपार दो बजे रापूर एयरपोर्ट पहुचेंगे सचीन पैलेट और एयरपोर्ट से सीधे ज जांजगीर चापा लोग सभा में करकरता हो के साथ बैठक उनकी होगी और अकामी लोग सभा चुनाओ को लेकर निती बनाई जाएगी जांजगीर चापा लोग सभा काफी अच्छा प्रदर्सन विधान सभा के दौरान उस इलाके में कॉंग्रेस ने किया था जिलेगी जो आठ विधान सभा सीटें हैं लोग सभा की वो कॉंग्रेस ने जीती थी तो इसलिए सुनाओरा औसर है कॉंग्रेस के पास उस लोग सभा सीट को जीतने के लिए क्योंकि पिछले कई दफा से वो लोग सभा सीट कॉंग्रेस के हाथ में नहीं है और इस बाद सुनाओरा मौक प्रदेश प्रभारी उनको बनाया गया पहले कुमारी शेल्जा यहां पर प्रदेश प्रभारी हुआ करती थी उनको हटाकर इनकी नव म्युक्ति हुई तो कईना कई इनक्यों पर एक तरह का प्रेशर भी जरूर होगा कि लोगसभा चुनाव में कॉंग्रेश सचिन पालेट के नेत्रतू में किस तरह का प्रदर्शन कर पाती है देखें निश्यत तोर पर सचिन पालेट के उपर काफी दबाओ है किस तरीके से ग्यारा लोगसभा चीटों पर प्रदर्शन किया जाए और जब पहली दफा चटीज गड़ आया थे सचिन पालेट प्रभारी बनने के बाद उन्होंने कहा था कि इतिहास बदलेगा और इतिहास बदलेगा और एक अच्छा प्रदर्शन कोंग्रेस यहां पर खरेगी और महिनत भी उसी तरीके से सचिन पालेट करते नज़रा है हाला कि काफी लंबे समय के बाद वो 36 गड़ा रहे हैं कोई बैटकों का दौर कॉंग्रेस में नहीं हो रहा तो लोग सबर चुनाओ को लेकर वीचिपी में एक तरफ लगातार कमेटियों की बैठक चल रही है उनके साब प्रभारी लगातार बैठक ले रहे हैं करके यहां के जो प्रभारी कॉंग्रेस को दिन बाद आ रहे एंदेकिन फिर भी अप कोसिस हो गी कि अलग-अलग इलाकों में महाल बनाया जा सके और निशित तOR पर श्लजा को हटा के प्रभारी बनाया गया सचिन पाइलेट को तो सचिन पाइलेट को उपर प्रेसर काफी है कि किस तरीके से 11 लोग सभा चीटों में अच्छा प्रदर्शन करके जो इतिहास है कॉंग्रेस दो सीटों से आगे बढ़ी नहीं है लोग सभा में 36 गड में उस इतिहास को बदला जाए और एक अच्छा को रिचार्ज करते नजर आएंगे क्योंकि विधानसफ़ा चुनाव में बड़ी शिकस्त का जो कॉंग्रेस ने सामना किया उसके बाद कार्यकरताओं में हताशा है कि अधियर सचीन परेट कूपर कई सारे दबाओं है पहला दबाओं की वो करकरताओं के बिच जाए करकरताओं को रिचार्ज करें और दूसरा जिस तरीके से अंतरकला निकल कर सामनारी कॉंग्रेस की पिछले तीन दिनों से दिखा जाए कोई न कोई या तो लेटर बं सब्सक्राइब निकल कर सामने आई उसके बाद एक लेटर बं फुटा खोसद्यक्ष जो रामगोपाल अग्रवाल हैं कॉंग्रेस के उन पर आरोप लगा पांच करोड के अधिक किरासी वीडियो नर्मा के बेटिक कंपनी को वहां पर भुक्तान किया गया तो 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 सचीन नहीं कर रहा हैं कॉंग्रेस के लिए उन कार्यकरतों को भी रिचार्ज करें चलिए ठीक है मत बढ़े रहे कुछ और भी खबरों पर मैं आपसे जातकारी लोंगे